Bigg Boss 15 को शुरू हुए दोस्तों एक हफ्ता और दो दिन हो गए हैं और अभी तक हमने आपसे टॉप टेन नहीं डिस्कस किया है। तो अब बारी है टॉप टेन की, टॉप टेन कंटेस्टेंट्स की। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। टॉप टेन की डिस्कशन करने से पहले ये बात बताना जरूरी है दोस्तों, क्योंकि इसमें हमने मुख्य घर के तीन कंटेस्टेंट्स को शामिल नहीं किया है, क्योंकि अभी वो बचे हुए हैं नॉमिनेशन से। अभी तक उनकी गेम जो है ओटीटी के हिसाब से ही लोगों को पसंद आ रही है और जब तक bigg boss उन तीनों कंटेस्टेंट्स को और जंगल वासियों को एक नहीं कर देते, यानी कि सारे कंटेस्टेंट्स एक लेवल पे नहीं आ जाते, तब तक हम Hungry Spirits की तरफ से यह बताना चाहते हैं कि उनको हम टॉप टेन में शामिल नहीं कर सकते हैं, चाहे वो पसंद आ रहे हैं चाहे वो नहीं आ रहे हैं, मगर जब तक टॉप टेन के कंटेस्टेंट्स के हिसाब से उनकी भी वोटिंग नहीं होती है तब तक वो इस रेस से बाहर रहेंगे, वीआईपी ट्रीटमेंट के साथ मुख्य घर में ही रहेंगे। तो टॉप टेन की बात करेंगे जंगलवासियों के बीच में से कि जंगलवासियों में टॉप टेन की लिस्ट में कौन-कौन शामिल हुआ है। चलिए शुरू करते हैं सिलसिला, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों नंबर दस पे हम रखते हैं आकाशा को। आकाशा वैसे तो अच्छी लग रही है, ठीक ठाक कर रही है, मगर अभी तक उनको कोई दिशा नहीं मिली है। प्रतीक की तरफ जाने की कोशिश में थी, अभी भी लगी हुई है प्रतीक के साथ अपनी मेल जोल बढ़ाने में, मगर कुछ भी सक्सेसफुल उनके हाथ में अभी आ नहीं रहा है। मगर ये अच्छा है कि फिर भी वो टॉप टेन की लिस्ट में तो हैं। तो नंबर दस पे आती हैं आकाशा। नंबर नौ पे आती है अफसाना, जिनके अफसाने खत्म ही नहीं होते हैं, कुछ भी कभी भी कुछ भी कर सकती हैं। ये उनकी जो स्टाइल है उससे पता चल गया है। कभी विशाल के साथ झगड़ा, कभी किसी के साथ झगड़ा, और सिर्फ झगड़ा करती या बदतमीजी करती ही नजर आती हैं। और एक और बात उनके लिए कहना जरूरी है दोस्तों कि उनकी गेम नहीं समझ में आ रही है, या फिर ये कहें कि उनकी गेम कुछ है ही नहीं, सिर्फ इरिटेट करने का ही काम कर रही हैं, चाहे वो घर वाले हों या फिर हम सब बाहर वाले। तो अफसाना मगर फिर भी नजर आ रही है शो के अंदर। तो अफसाना आती है नंबर नौ के ऊपर। नंबर आठ पे आते हैं सिम्बा। जी हाँ, सिम्बा करते हैं कुछ कुछ, तो ऐसा तो कर रहे हैं जो ऑडियंस को पसंद आ रहा है दोस्तों। किस तरह उन्होंने नॉमिनेशन में विशाल का साथ भी दे दिया और खुद को बचा भी लिया, क्योंकि जब अफसाना और सिम्बा आए थे नॉमिनेशन की क्रिया करने के लिए, तब विशाल के नाम को लेके बहुत ज्यादा शोर मचाया था अफसाना ने, और ये बात क्लियर हो गई थी कि अगर दोनों आपसी सहमति में नहीं आते हैं तो दोनों ही नॉमिनेट हो जाएंगे, जिसमें से अफसाना पहले से ही नॉमिनेटेड थी। तो नॉमिनेट कौन होते? सिम्बा। तो सिम्बा ने अपना जेस्चर दिखा के वो जो ग्लास जो हाथ था उसको फेंक के उन्होंने ये दिखा दिया कि वो विशाल के साथ है, मगर बाद में विशाल को नॉमिनेट भी कर दिया। तो बहुत ही स्मार्टली खेला है, आगे तक जाएंगे ऐसी उम्मीद करती हूं मैं। फिलहाल इस लिस्ट में, टॉप टेन की लिस्ट में सिम्बा है नंबर आठ के ऊपर। नंबर सात पे है डीबी यानी कि डोनाल्ड बिष्ट। जी हाँ, डोनाल्ड बिष्ट नजर बहुत आ रही हैं दोस्तों, चाहे वो स्टूपिडिटी के साथ चल रही हैं, चाहे वो शान पट्टी के साथ चल रही हैं, चाहे वो जल्दी से बात समझ जाती है और माफी भी धड़ल्ले से मांग लेती हैं, मगर उनको शो में रहना है ये बात पक्की है। इसीलिए उनकी नॉमिनेशन जब हो जाती है तब भी वो वैसी नाराज होती हुई नहीं दिखाई दी, क्योंकि अब वो धीरे धीरे समझने लगी हैं कि यहाँ पे ईगो से काम नहीं चलेगा भाई, मिलजुल के ही रहना पड़ेगा। तो डोनाल्ड बिष्ट आती हैं, डीबी आती हैं नंबर सात के ऊपर। नंबर छह पे आती हैं दोस्तों विधि। विधि ने TEJASWI का दामन थाम लिया है, उसने समझ लिया है कि TEJASWI काफी स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट है, काफी सारी फैन फॉलोइंग इनके साथ है, इसलिए विधि को भी लोग पसंद करेंगे और विधि को वोट करेंगे अगर TEJASWI नॉमिनेशन में नहीं है तो। विधि बहुत स्मार्ट खेल रही है दोस्तों और घर के अंदर काम करती भी नजर आती है, टास्क खेलती भी नजर आती है, अपनी गेम को क्लियरेंस के साथ खेल रही है। यही विधि की उपलब्धि है दोस्तों इस घर में, अगर ऐसे ही खेलेगी तो आगे तक जा सकती है। तो विधि आती है नंबर छह के ऊपर। नंबर पांच पे आगे हैं विशाल। जी हाँ, विशाल की जो विशालता है वो देखने लायक है। सुबह हो रात हो, सोना हो जागना हो, वो कैमरे से बातें करते रहते हैं और अच्छी बातें करते हैं। अफसाना से उनका झगड़ा चल रहा है क्योंकि वो शमिता को पसंद करते हैं और अफसाना की शमिता से बनती नहीं है, इस कारण काफी सारी फुटेज लेते हुए नजर आते हैं। और अपना पॉइंट ऑफ व्यू कहूंगी मैं जरूर कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल क्लियर रहता है, अपनी बातों में भी अपनी हरकतों में भी। तो विशाल कोतियानी आते हैं नंबर पांच के ऊपर। नंबर चार पे आते हैं उमर रियाज, आसिम रियाज के भाई। आसिम रियाज के फैंस उमर रियाज को बहुत पसंद कर रहे हैं और उमर रियाज गेम भी अच्छी खेल रहे हैं। जैसे कि नॉमिनेशन की प्रक्रिया में उन्होंने साफ-साफ दिखा दिया कि अपने ईगो को ऊपर नहीं आने दिया, क्योंकि जय भानुशाली अड़ गए थे कि मुझे नॉमिनेट करना ही करना है और उमर रियाज ने भी अपनी तरफ से कोशिश की अड़ने की, मगर जैसे ही उनको पता चला कि bigg boss दोनों को नॉमिनेट कर देंगे तो उन्होंने अपना पैर पीछे कर लिया और ईगो को साइड में किया और जय भानुशाली की बात पे अपनी बात रख दी और नॉमिनेशन में आगे निकल गए। तो उमर रियाज की इस गेम ने उनको लाया है नंबर पांच पे और साथ में उनकी मदद की है आसिम रियाज के फैंस, जो उनके लिए comment भी कर रहे हैं, उनको पसंद भी कर रहे हैं और इसी तरह से उमर रियाज के फैन भी पक्के हो रहे हैं। तो उमर रियाज आते हैं नंबर पांच के ऊपर।
नंबर तीन पे आ गए हैं जय भानुशाली। जी हाँ, जय भानुशाली पहले हफ्ते कुछ करते हुए दिखाई दिए थे, काफी अच्छा उन्होंने किया, शुरुआत अच्छी की, मगर फिर संभल गए। अब अपनी गेम को तो उन्होंने बिल्कुल क्लियर रखा है, क्योंकि उनकी गेम है घर के अंदर पहुंचना, मुख्य घर के अंदर पहुंचना, इसलिए वो जब भी मौका मिलता है परफॉर्म करने से चूकते नहीं है। और साथ में उनकी फैन फॉलोइंग बहुत तगड़े वाली है, काफी नॉन पर्सनैलिटी है, इसलिए भी उनको काफी ज्यादा तारीफें मिल रही हैं। तो जय भानुशाली आते हैं नंबर तीन के ऊपर। नंबर दो पे आ गए हैं करण कुंद्रा, जिनको मास्टरमाइंड का नाम अभी से दे दिया गया है। मास्टरमाइंड अपना काम करते नजर आते हैं और लीड करते हुए नजर आते हैं, और साथ में दोस्तों अपनी जो दोस्ती है, जिस जिसके साथ भी उनकी पहले से दोस्ती है उसको भी बरकरार रखते हुए नजर आते हैं, जैसे कि निशांत भट्ट के साथ उनकी दोस्ती है। तो ये सब बैलेंस करते हुए करण कुंद्रा आगे निकल रहे हैं और जनता की पसंद बनते जा रहे हैं, इसलिए करण कुंद्रा आते हैं नंबर दो के ऊपर। नंबर वन पे है दोस्तों तेजू, तेजा, तेजस्वी प्रकाश। इनको बहुत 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 प्यार मिल रहा है। इनकी गेम भी क्लियर है दोस्तों, जैसे वो कूद पड़ती है लड़ाई में और अपनी जो बात है लॉजिकली लोगों के सामने रखती है और डरती नहीं है, चोट लग जाए कुछ भी हो जाए, मगर तेजू अड़ी हुई है टास्क करने के लिए, प्रतीक को रोकने के लिए। देखिए आप इस तरह की गेम से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, खास करके उन लोगों को जो bigg boss में जाने की इच्छा रखते हैं कि कैसे एंगर कंट्रोल करके भी गेम खेलनी है, वो तेजू कर रही है, पहली पसंद बन रही है दोस्तों आप सबकी। तो तेजू आती है नंबर वन के ऊपर। ये थे दोस्तों इस हफ्ते के टॉप टेन। आपको कैसे लगे comment करके बताइएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.